दोस्तों, इस वीडियो में जानेंगे आप लाइन हाजिर के बारे में कि लाइन हाजिर कब होता है, किन सरकारी विभागों में होता है और लाइन हाजिर से नौकरी पर क्या फ़र्क पड़ता है, तनख्वाह मिलती है या नहीं मिलती है। दोस्तों, इससे पहले आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। दोस्तों, आपने लाइन हाजिर शब्द जो है वो बहुत अधिक सुना होगा और ख़ासकर पुलिस मामलों में आपने लाइन हाजिर जो शब्द है वो सुना होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि लाइन हाजिर जो शब्द है, लाइन हाजिर केवल पुलिस विभाग में होता है, अन्य सरकारी विभागों में लाइन हाजिर शब्द का प्रयोग जो है वो नहीं होता है। दूसरी बात मैं आपको बता दूँ कि आपने लाइन हाजिर होते हुए कई पुलिस ऑफिसरों का सुना होगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि लाइन हाजिर जो है वो किसी प्रकार का दंड नहीं है और ना ही लाइन हाजिर से पुलिस ऑफिसर्स की नौकरी में कोई भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम आती है। देखिए, कई बार क्या होता है, जब पुलिस किसी पुलिस ऑफिसर की लापरवाही से या उनसे कोई गलती हो जाती है और जब जनता में आक्रोश पैदा होता है या मान लीजिए कोई उनसे लापरवाही द्वारा गलती हो जाती है तो उन्हें लाइन हाजिर कर दिया जाता है। चलिए अब जानते हैं लाइन हाजिर में कौन-कौन सी परेशानियां आती हैं और क्या सब कुछ होता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिस पुलिस ऑफिसर का लाइन हाजिर किया जाता है उस समय, वर्तमान में उस समय जो जिम्मेदारी दी गई थी उसे, जहां पर उसकी ड्यूटी लगाई गई थी, चाहे उसकी ड्यूटी थाने में लगाई गई हो या चाहे उसकी ड्यूटी चौकी में लगी हो, वहां से उसकी ड्यूटी हटाकर पुलिस लाइन में लगा दी जाती है और पुलिस लाइन में उसे लाइन इंचार्ज के समक्ष अपनी उपस्थिति देनी पड़ती है और जो भी पुलिस लाइन में साधारण से कार्य होते हैं वो उन्हें करने पड़ते हैं। दूसरा प्रश्न आता है, जैसे मान लीजिए किसी पुलिस ऑफिसर को लाइन हाजिर कर दिया गया है तो उसकी नौकरी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि देखिए, अगर बात करें तनख्वाह की, तो जिस पुलिस ऑफिसर का लाइन हाजिर होता है उसकी तनख्वाह पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, उसकी तनख्वाह जो है वो टाइम से और पूरी तनख्वाह मिलती है। अगर वहीं बात करें नौकरी पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अगर मान लीजिए, जैसा कि मैंने पहले बताया है कि जिस पुलिस ऑफिसर को लाइन हाजिर किया जाता है उसको वो जिम्मेदारी ले ली जाती है और उसे पुलिस लाइन भेज दिया जाता है। तो जिससे एक बार जिम्मेदारी ली जा चुकी है उससे दोबारा जो जिम्मेदारी दी जाएगी उससे पहले सोचना पड़ेगा। तो इसलिए जब उनका प्रमोशन होता है तो वहाँ पर उनके सामने दिक्कत आती है, इसलिए लाइन हाजिर जो है वो अच्छा नहीं होता है। और दूसरी बात इसमें यह भी है कि देखिए, ऐसा नहीं है कि पुलिस अफसरों को लाइन हाजिर कर दिया गया है तो उनकी जांच नहीं की जाए। देखिए, अगर मान लीजिए उनकी लापरवाही है या उनसे कोई गलती हुई है तो उनकी जो है लाइन हाजिर के बाद उनकी जांच भी होती है और उन्हें कई प्रश्नों का और कई कठिनाइयों का, छोटी-छोटी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और उनकी नौकरी में भी थोड़ी अड़चनें आती हैं, क्योंकि जब बाद में प्रमोशन होता है तो उनकी सर्विस बुक भी देखी जाती है, उनका सारा रिकॉर्ड चेक किया जाता है। तो अगर रिकॉर्ड में ऐसे शब्द अगर आए होंगे लाइन हाजिर या सस्पेंस या उनकी गलतियाँ देखी जाएंगी तो प्रमोशन में दिक्कत होती है। इसलिए लाइन हाजिर जो है वो खास कोई बड़ी सज़ा नहीं है, छोटी थोड़ी प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य करें।